नमस्कार दोस्तों गनेश कुमार एस्टडी चैनल में आपका स्वागत है तो आज हम मेडाइवल इंडिया पार्ट नहीं लेक्चर टू पढ़ेंगे मधिकालिन भारत लेक्चर टू तो कल हम नोगर ने डिसकस कर लिया था कि एक हजार एक से एक हजार तिस तक महमूद अफ़ गजनी जो सत्रा बार रेड करता है जो हमारे लिए इंपोर्टेंट था पंद्रहमा रेड करता है सोमनास टेंपल गुजरात में तो ये सब बाते मेंसन की गई है किताब उल हिंद जो अलवरुनी के अब बुक आता है उसमें इस बुक को ही फोर्थ आई विटनेस अबाउट इंडिया बोला जाता है ठीक है दोस्तों तो आज का कहाने कुछ बेश्ट है मुहमद गोरी और पिर्थवी राज चोहान के बीच तो मुहमद गोरी सबसे पहली बार 1175 इस्वी में इंडिया आता है तो ये रूल करता है 1175 से 1206 तक ठीक है दोस्तों इसका एक्च्छल जो नाम होता है मुईजुदीन मुहमद बीन सायम ठीक है अब जब ये अफगानिस्तान से इंडिया आता है तो उस टाइम भारत में सासक होता है सुलंग की उससे ये यूद करता है उस यूद में हार जाता है ठीक है इसके बाद 1180 से 90 के बीच बैटल आफ तवर हिंद होता है उस बैटल को जिद जाता है ये बैटल भटिंडा में होता है अब हमारे लिए दोस्तों इंपोर्टेंट है कि मुहम्मद गोरी और पित्वी राज चोहान के बीच कब-कब लड़ाई हुआ है तो 1191 से में फर्स्ट बैटल आफ तराइन होता है जो मुहम्मद गोरी और पित्वी राज चोहान के बीच होता है ठीक है अब इस लड़ाई में पित्वी राज चोहान मुहम्मद गोरी को हरा देता है फिर दोनों अपने अपने जहां का सासक है वहाँ लोट जाता है यह सासन करता है दिली क्या सपास यह करता है अजमेर ठीक है इसके जस्ट एक साल बाद फिर से लराई होता है सेकेंड बैटल ओफ तराइम उस बैटल में जो पित्वी राज चोहान के पास सेना होता है एज कमपेर टो मुहमद गोरी ज़्यादा होता है लेकिन फिर भी मुहमद गोरी इस बैटल को जीत जाता है इसके पीछे का रीजन यही है कि मुहमद गोरी का वार स्टेटची बहुत ही बेटर होता है पित्वी राज चोहान से ठीक है इस बातों को हमने मेंशन कर दिया है कि 1192 में सेकेंड बैटल ऑफ तराइन हुआ उसमें मुहमद गोरी हरादिया पित्वीराज चोहान को और दोनों बैटल में एक दूसरे को मारता नहीं है डिफीट करता है वान ले ठीक है इस बातों को आपको ध्यान रखना है तो ये वार जित जाता है मुहमद गोरी ड्यू टू बेटर स्टेट जी ठीक है इसमें एक इंपोर्टेंट पॉइंट ये भी है कि पित्वीराज चोहान को जैचंद ने छल कर लिया था वो बेश्ट कलिक था और उसने साथ नहीं दिया था पित्वीराज चोहान को ठीक है लेकिन जितने भी राजपूत थे जितने भी राजपूत थे वो पित्वीराज चोहान को सपोर्ट किया था ठीक है एक्सेप्ट जैचंद जो चंद्रबदाई के द्वारा लिखा जाता है ये फ़र्ष्ट बोक हिंदी लेंग्वेज में है ये आपको ध्यान रखना है ये सब हमारे एक्जाम पॉइंट उब उसे काफी इंपोर्टेंट है और मैं इसको कहानी की तरह थोड़ा बताना चाह रहा हूं कि आपको ये याद हो जाए तो चंद्रबदाई ने यहां पे एक बात बोलता है कि मेरा जन्म और पिठ्विराज चोहान का जन्म एक साथ ही होता है जो मैं पिठ्विराज चोहान को अच्छे से जानता हूं पिर्थ्विराज चोहान सब्द भेदी बान चलाने में बहुत अच्छा था लेकिन नीपुन था ठीक है तो इसने पिर्थ्विराज चोहान को बोलता है चार बास, चोबिस गज, अगुल अस्त परमान, ताउप और सुल्तान मत्चु को चौहान, पित्विराच चौहान बान चलाता है और मुहमद गोरी को मार देता है लेकिन दोस्तों ये बाते इतिहास कारों ने कालपनिक माना है ठीक है, तो जिसको इंगलिश में fictional बोलते है, ठीक है, तो कालपनिक बाते हैं, ये बाते सही नहीं है इतिहास कारों ने बताया कि जब मुहमद गोरी सिकेंड बैटल अफ तराइन में पित्विराच चौहान को हरा देता है जब वो अपने अफगानिस्तान को रिटर्न कर रहा होता है, यहाँ पे कुतवदीन एबग को गुवर्नर अफ तेली पॉइंट करने के बाद तो अफगानिस्तान के पास ही पलंडर के द्वारा वो मारा जाता है इस बातों को मैंने मेंसन कर दिया इस नोटस में इन ट्वेल जीरो सिक्स गोरी किल्ड बाई पलंडर इन अफगानिस्तान ठीक है दोस्तों तो इससे पहले जो है ग्यारा सो चौराने में बैटल अफ चंदावर हो गया होता है जिसमें जैचंद को भी मुहम्मद गोरी ने हरा देता है ठीक है और इसने एक कोईन भी इंटोड्यूश करता है जिसमें गोर्डेश ओफ लक्षमी का इमेज होता है ठीक है दोस्तों तो यहां यह जितने भी बाते इस नोटस में में इंसन की गई है और इसको मैं ट्राइ कर रहा हूँ कि एक कहानी की तरह पेस करो जो आपको याद करने में मतलब की helpful हो ठीक है दोस्तों तो चलिए आगे अब जैसे ही कुटबदीन एबा को पॉइंट करके गया गोवर्णर अफ देली वहां से ही देली सल्तनत का स्टार्ट होता है जिसमें डिफरेंट डिफरेंट डानेस्टी होता है उस डानेस्टी को एकिप करके हम पढ़ेंगे तो आगे का लेक्चर जो बेस्ट है देली सल्तनत पे ठीक है चलिए तो देली सल्तनत में सबसे पहला डानेस्टी होता है स्लेव डानेस्टी स्लेव डानेस्टी चलता है बारसो 126 से लेकर के 1290 तक ठीक है और देली संतनत होता है 1206 से लेकर के जब तक मोगल सासन आ जाता है तब तक का यानि 1526 इस्विश तक ठीक है दोस्तों हम लोग ने बाते की थी कि मुहमद गोरी यह पॉइंट करके जाता है अपना चेला कुतोबदीन एबग को तो ओ रूल करता है लहार से ठीक है तो इसने और्गिनाइज करता है इकता सिस्टम जिसका कंसेप्ट है कि लेंड गिवेन टू मिलेटरी कमांडर ठीक है दोस्तों तो इसका दो मतलब की काम था एक काम था कि कॉलेक्शन ओफ रेवेनू जैसे घोरे पे बैट करके पहले आप टीवी में देखते हुएगा कि आड आता था डीडी नेशनल वगएरा में या किसी सिरियल ने तो घोरे पे बैटके यह सब टैक्स वसुलता था और दूसरा काम था रेजिंग ओफ एन आर्मी यूनिट ठीक है तो इसके बाद जो है इक्ता सिस्टम के इक्ता सिस्टम जो था उसका हेड को बोला जाता था मुक्ति ठीक है इक्ता सिस्टम के हेड को बोला जाता था मुक्ति अब एबक को ही लक्ष बक्ष बोला जाता है एबक को ही लक्ष बक्ष बोला जाता है तो एबक जो है एक पैर में उसका प्रोडम होता है तो जब वो एक game खेलता रहता है जिसको बोलते हैं चोगन तो game खेलते वक्त यह पोलो जैसा होता है घोरा पर बैठ करके खेला जाता है उसको तो game खेलते समय वो घोरा पर से गिरता है और उसका death हो जाता है ठीक है तो ही डाइड इन 1210 वाइल प्लेइंग चोगहन ठीक है अब एबग जो है टू मस्क कंस्टक्ट करता है पहला क्वात उल इसलाम और अधाय दिन का जोपरा ठीक है तो ये था एबग की कहाने अब एबग का जो सलेव होता है इलतुतमिस ठीक है दोस्तों तो इसलेव होता है इलतुतमिस का साशन होता है 1211 स्वी से लेकर के 1236 स्वी तक इसको रियल फाउंडर ओफ देली सतनत बोला जाता है ठीक है और ये काफी पावरफुल होता है रियल फाउंडर इसलिए बोला जाता है कि ये काफी समय तक साशन किया था ठीक है एक बात और मेंसन कर देना चाहता हूं कि कुतुब मिनार कुतुब दीन एवक के समय स्टार्ट किया गया था लेकिन ज्यादा उसमें काम हुआ नहीं था उसको फिर फिनिस करता है इलतुत्मिस इलतुत्मिस ने चार मंजिल तक बनाता है और फिर बाद में एक मंजिल तियार करता है पाँचमा ओ फिरोसा फिरोसा तुगलक है जिसका पूरा नाम तो ये पाँच मंजिल तक है जो ब्रिक्स की बनी हुई वर्ल्ड की सबसे बड़ी इमारत है सबसे उची इमारत है ठीक है ति ये काफी एक बात और इसमें इंक्लूड कर लिजे कि कुटू मिनार जो है कुटूबदीन एवक के नाम पे नहीं है एक सूफी संथ होता है कुटूबदीन बक्तियार काकी सूफी संथ उसके नाम पे कुटू मिनार का नमाकरन किया गया है ठीक है दोस्तों हाँ तो हम लोग थे इल्टुतमिस पे इल्टुतमिस एक पावरफुल सासक होता है ये कैप्चर कर लेता है बंगाल पे ठीक है इस टाइम चंगेज खान जो मंगौल का किंग होता है ठीक है वो जो है ख्वारिज्म के खोज में निकलते हैं और वो इंडिया पे अटेक कर देता है लेकिन सबसे यहां बो धिवानी की बात होता है इल्टुतमिस के द्वारा की ख्वारिज्म साह को इल्टुतमिस ने सेल्टर नहीं देता है तो उस बात को मैंने मेंशन कर दिया है कि 1221 इस्वी में चंगेज खान अटेक इंडिया जो मंगोल किंग होता है ये फ़र्ष्ट मंगोल अटेक होता है इंडिया पे तो आप से यहां पर क्या आपके point से क्या important है कि चंगेज खान किसके समय में अटेक किया था इंडिया पे ये question बन सकता है और ओ कहां का king था ठीक है तो फिर था कि इल्तुत्मिस refuse कर देता है सेल्टर देने से ख़रिज मिसाह को ठीक है और इंडिया सेव हो जाता है ऐसे माना जाता है कि चंगेज खान काफी क्रूर बेखती था अगर ओ सरन दे देता इल्तुत्मिस तो काफी आगे बढ़ जाता और इंडिया को destroy कर देता काफी कुरूर सा सकता ऐसा माना जाता है कि इल्तुत्मिस ने ही silver coin start करता है कि जिसको बोलते हैं टांका ठीक है और फिर copper coin भी start करता है जिसको बोलते हैं जित्तल जित्तल ठीक है दोस्तों अब इल्तुत्मिस का दो चाइल्ड होता है एक फिरोज जो sun होता है उसका एक राजिया जो doubter होती है ठीक है तो उसे पहले हम एक point और देख लेते हैं कि सेर सा सूरी उसी टंका को बाद में नाम देता है रुपईया ठीक है इसके बाद हम देखेंगे कि राजिया का सासन ठीक है इल्टुत्मिस के दो चाइल्ड थे एक फिरोज और दूसरी राजिया तो इल्टुत्मिस के समय एक 40 बिद्वान ब्यक्ति का जो तुर्किस होते हैं उसका एक ग्रूप और्गिनाईज किया जाता है जिसको नेम देते हैं चहल गनी ठीक है जो तुर्किस पिद्वान होते हैं ठीक है तो इल्टुत्मिस का इच्छा होता है कि हम राजिया को गद्दी पे बैठाएं लेकिन चहल गनी ने उक्साता रहता है कि फिरोज सासक बने इल्टुत्मिस के बाद लेकिन इसमें राजिया के पास बेने फीट पॉइंट यह होता है कि जो जनता होता है काफी सपोर्ट करता है राजिया को ठीक है तो देख लेते हैं इसके बाद हम फिर दिसकस करेंगे कि सी वाज डाउटर ओफ इल्टुत्मिस नॉमिनेटेड बाई इल्टुत्मिस फोर देली सल्तनत लगू अपना इल्टुत्मिस देथ के बाद देली सल्तनत पे उसको पॉइंट कर देता है यानि गद्दी पे बैठा देता है नॉमिनेट कर देता है और फिरोज उसका सन हो प्रज ओचलगनी के सपोर्ट से रूल करता है ठीक है तो राजिया वाज only elected सुल्टान सी had full public support ठीक है राजिया इसलिए select होती है कि उसके पास public support काफी ज्यादा होता है इसके बाद इसका जो है एक army का chief होता है याकूत जिसको बोलते है chief of cavalry ठीक है chief of cavalry तो याकूत जो भी राजिया के एगेंस्ट में रिवोल्ट होता था उसको सप्रेश करने में इसका बहुत बड़ा योगदान था ठीक है तो बाद में क्या होता है रिवोल्ट ओफ भटिंडा तो ये चीफ कमांडर होता है इस पॉइंट को हम देख लेते हैं हाँ रिवोल्ट बाई मुक्ति जो कुतुबदीन एवग के द्वारा और्गिनाईज किया गया था एक्ता सिस्टम जिसका हेड था मुक्ति वो मुक्ति रिवोल्ट करता है चलगनी के इंसाइड से यानि सपोर्ट कह सकते हैं उक्साओ कह सकते हैं चलगनी के उक्साओ से ये रिवोल्ट करता है मुक्ति ठीक है लेकिन इस रिवोल्ट को जो याकूत था वो सप्रेस कर देता है ठीक है तो दे कमांडर ओफ चीफ देली सल्तनत वाज याकूत हेल्प टू सप्रेस दी रिवोल्ट एगेंस्ट राजिया इसके बाद रिवोल्ट अब भटिंडा होता है जिसमें अल्टूनिया लेड करता है उस रिवोल्ट को और याकूत को उसी में मार देता है और फिर राजिया से साधी कर लेता है ठीक है दोस्तू आई होप यहां तक बाते किलियर हुआ होगा इसके बाद 1240 से 40 के बीच अब वो छोटे छोटे सासक है जो चालगनी के सपोर्ट से सासन करते है तो बहराम साह और मौसूद साह ठीक है ये रूल करते हैं और ये एक पोस्ट बनाते हैं मलिक नैव ठीक है ओन दरीके रिकमेंडेशन ओफ चालगनीज ठीक है मलिक नैव का मतलब होता है चीफ नहीं मलिक नैव का मतलब होता है डिपुटी सुल्तान ठीक है दोस्तो इस अब मिनार सुरी मिनाज अस्सिराज जो है ये बोलता है राजिया के बारे में कि राजिया के पास सारे कैपबिलिटी था एक्सेप्ट वो ओमें थी ठीक है वो सारे जो रूल करने का एबिलिटी होता है सारे एबिलिटी थे उनमें लेकिन एक यही कमी था कि वो ओमें थी ठीक है तो ये मिनाज अस शिराज ने बोलता है एक नोट है इसमें जो इक्ताधारी सिस्टम को फुल फ्लेज इंप्लिमेंट किया था वो भी इलतुतमिस के द्वारा किया गया था ठीक है अंडर इक्ताधारी सिस्टम को फुल फ्लेज इंप्लिमेंट इल्टुत्मिस के द्वारा ही किया जाता है तो आज का कहाने यही तक दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको यह लेक्चर अच्छा लगा होगा इसे लाइक करे, सब्सक्राइब करे, सेयर करे और जैसे ही मिडाइबल इंडिया खतम होता है तो आप कोई बुक कुश्चन बैंग का होगा उसको लगाईएगा और देखी आप से कितना परसेंट कुश्चन लगता है फिर कमेंट करिए अगर नीट परता है ऐसे मैं यह बेस्ट टू बेस्ट कंटेंट बनाया हूँ, इसे कुश्चन नहीं छूटना चाहिए अगर छूट रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें फिर उसका सलोशन निकाला जाएगा थैंक्यू धन्यबाद, नमस्कार आप अपना ख्याल लखेगा